हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आप सभी से मुझे कुछ बात करनी थी। आपको पता है मैं अपने बेटे से बहुत प्यार करती हूँ। दुनिया में ना मेरे लिए कुछ भी प्यारा नहीं है मेरे बेटे से ज़्यादा। मेरा विहान मेरे लिए सबसे प्यारा है। मैंने अपने बच्चे के लिए दिन रात मेहनत करी है पिछले चार सालों से। एक एक दिन ऐसा मेहनत कर करके आप भी समझ सकते हो, बच्चा ऐसे ही नहीं पलता है। एक एक दिन की मेहनत होती है एक माँ की, एक एक दिन एक एक घंटा मेहनत करती है माँ, तब वो अपना बच्चा पालती है। मैं भी बच्चे के साथ बहुत मेहनत करी है और मैंने बहुत अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल झेला है, बहुत स्ट्रगल किया है मैंने अपनी ज़िंदगी में, यहाँ तक अभी तक आई हूँ। बस मैं अपने बच्चे को सारी खुशियाँ देना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरा बच्चा अच्छी लाइफ जिए और मेरे बच्चे को कोई बीमारी ना आए, मेरे बच्चे की सारी कष्ट मेरे बच्चे के दूर हो जाए। तो मुझे पता है, देखो कहते ही नहीं है भगवान जी हैं, भगवान जी साथ देते हैं, ठीक है। और मेरे को पूरी भरोसा है कि भगवान जी मेरा साथ देंगे, मेरे बच्चे को एकदम स्वस्थ रखेंगे, हेल्दी रखेंगे। अपनी तरफ से मैं अपने बच्चे के खाने पीने का पूरा ध्यान कर रही हूँ इस टाइम। आज मैं बच्चे का दूध पिलाया था, फिर अभी पूरियाँ घर पे बनाई आज मैंने, घर पे बना के पूरियाँ बना के अभी पूरियाँ खा रहा है, किरण के घर पे ही खा रहा है। देखो आप प्लीज़ मुझे इस मामले में मत बोला कीजिए कि आप ना पड़ोस में बच्चे को भेजते हो। देखो मैं उसके साम-, साथ बैठी थी, अभी विहान के साथ बैठी थी, अपने हाथ से मैंने उसके मुंह में टुकड़ा दिया, विहान के मुंह में पूरी का, उसने अंदर तक नहीं गिटका, यहाँ दांत में रख के बैठ गया। फिर मेरे को पता है, फिर मेरे को बोला कि आप जाओ यहाँ से तब ये खाएगा। मेरे सामने भी नहीं खाता है खाना, मैं अपने हाथ से खिलाऊं नहीं खाता है। कई बार होता है ना बच्चे, बच्चे को ना ये होता है माँ, माँ, माँ से थोड़ा डर, डरते कम है, तो वो चीज़ है और कुछ नहीं है, ठीक है। और बाकी अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करती हूँ जितना हो सके, पहले अपनी तरफ से मैं कोशिश करती हूँ कि बच्चा मेरे ही हाथ से खा ले, फिर मैं डांटती हूँ तो वो रोने लग जाता है और मुझसे फिर देखा नहीं जाता। फिर पड़ोस में जैसे कई आंटी हैं, आंटी भी हैं, दीदी भी हैं, उनके पास लेके जाती हूँ, फटाक से आराम से बैठ के खुशी खुशी खा लेता है, क्योंकि बच्चा ना बच्चों में बैठ के खुश होता है। और अब मेरे साथ क्या है, देखो आप जानते हो मैं एक सिंगल पेरेंट हूँ, मेरा एक ही बेटा है। तो मेरे जैसे ऐसा होता है ना, बच्चे दो भी हो ना तो आपस में एक दूसरे को देख के खाते हैं कि अपने दूसरे भाई को देख के खा लेंगे, बहन को देख के खा लेंगे। अब विहान हो गया अकेला, तो वो किसको देखे, तो इस चीज़ की वजह से ना बहुत इफेक्ट पड़ता है। बाकी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ, भगवान जी से बस इतना ही प्रार्थना करती हूँ कि भगवान जी मैं अपनी ज़िंदगी में एक दुख अपनी लाइफ में बहुत बड़ा झेल चुकी हूँ, पता नहीं कैसे झेला, कैसे यहाँ तक मैं खड़ी हुई हूँ अपने हस्बैंड को खो के। यार मैंने बहुत मुश्किल से वो टाइम निकाला है, बहुत स्ट्रगल झेला है मैंने अपनी ज़िंदगी में। बस मेरे को बच्चे की तरफ से खुशियाँ दिखा देना भगवान, उसकी तरफ से मुझे, और मैं दुख नहीं झेल सकती। मेरे बच्चे को लंबी उम्र देना, मेरे बच्चे को अच्छी हेल्थ देना, मैं अपने बच्चे को नहीं खो सकती। मैं बस अपने बच्चे की उम्र मांगती हूँ, भगवान उसको लंबी उम्र दे, उसको अच्छा हेल्दी करे। मुझे कुछ नहीं चाहिए मेरे बच्चे के अलावा, मेरे को सिर्फ मेरा बच्चा चाहिए, मेरे को सिर्फ मेरा विहान चाहिए।
मुझे मेरे विहान के अलावा कुछ नहीं चाहिए। मैं अपने बच्चे से बहुत प्यार करती हूँ। मेरा विहान है, मेरा सब कुछ है। उसके लिए मैं सब कुछ करती हूँ। मैं उसके लिए पूरी दुनिया की खुशियाँ उसके लिए ला के रखना चाहती हूँ। मैं अपने बच्चे से इतना प्यार करती हूँ। मैं अपने बच्चे से बहुत प्यार करती हूँ। आप, मैं कहती हूँ मैं बहुत, क्योंकि मेरा और नहीं है कोई मेरे को दिखता है यार। मेरे को और कोई नहीं दिखता है मेरे बच्चे के अलावा। मेरी बच्चा ही मेरा विहान ही मेरी ज़िंदगी है। उसी के लिए एक एक दिन मैं खुद जीती हूँ कि हाँ उसकी ज़िंदगी अच्छी करनी है, मैं उसी के लिए जी रही हूँ। प्लीज़ आप लोग समझिए। अभी खा रहे हैं, पूरी खाएगा। जूस लाई गन्ने का, पिया नहीं, फिर मेरे को पीना पड़ा सारा। बस वही है ना, कुछ चीज़ें सोचती रहती हूँ, ये खा ले, वो खा ले, बस मेरा बच्चा कुछ ना कुछ खाता रहे अपना। बस मेरे को मेरे बच्चे में मेरी ज़िंदगी दिखती है और कहीं नहीं दिखती मुझे ज़िंदगी मेरी। मेरे बच्चे को देखती हूँ ना, जिस दिन ये खाना खाता है अच्छे से मैं खुश हो जाती हूँ, जिस दिन नहीं खाता ना मैं अंदर ही अंदर दुखी रहती हूँ। बस भगवान जी से मैं यही प्रार्थना है कि मेरा बच्चा एक एक दिन करके, मैंने बड़े मुश्किल से माँ बाप अपने बच्चे पालते हैं एक एक दिन करके, आप लोग भी सोच सकते हो। मैं भी वैसे ही मेहनत कर रही हूँ, अपने बच्चे के साथ लगी हुई हूँ। तो मेरे बच्चे को भगवान बस अच्छी आयु दे, उसको ज़िंदगी अब ये चार साल का हो जाएगा, ऐसे ही चार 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 करके पूरी लंबी ज़िंदगी जिएगा मेरा बच्चा। उसको कुछ नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर कोई कष्ट नहीं आना चाहिए। अगर उसका कष्ट है ना वो भगवान मुझे दे दे, बस मेरा बच्चा अच्छे से रहे, बस मैं ये चाहती हूँ। उस, उसको देखती हूँ मैं बस। मेरे को, मेरे लिए मेरे बच्चे से बढ़ के कुछ भी नहीं है, कुछ भी। बस मैं उसके लिए अच्छी लाइफ बनाना चाहती हूँ, मैं अपने बच्चे को अच्छी ज़िंदगी देना चाहती हूँ, उसके लिए सब कुछ अच्छा अच्छा करना चाहती हूँ मैं। इसीलिए बस मेरा बच्चा अच्छे से रहेगा, वो बड़ा होगा, बस यही सोचती हूँ। सोच रही हूँ आज शाम को थोड़ी देर मंदिर जाऊंगी अपने बच्चे को लेके। रोज़ जाया करूँगी मंदिर में, अब से रोज़ शाम को मंदिर जाया करूँगी। मंदिर में जाके मेरे बच्चे को भगवान जी का ना, कहते हैं ना, आशीर्वाद जितना आपके बच्चे के ऊपर होना उतना अच्छा होता है। बस मेरा बच्चा है ना, बस मेरे को उसके लिए सब कुछ करना है, मुझे सब कुछ। मेरी बच्चा ही मेरी ज़िंदगी है, है ना, मेरा बच्चा है सब कुछ। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरे बच्चे के लिए गलत कमेंट मत किया कीजिए, मेरे से नहीं सहन होता। कल लाइव में भी आप गंदा गंदा बोल रहे थे मेरे बच्चे के लिए। मेरा बच्चा मेरी ज़िंदगी है, उसके लिए कुछ मत बोला कीजिए।
और बात आई कमेंट सेक्शन बंद करने की, मैंने कमेंट सेक्शन बंद किया है तो देखिए, मैं अपना मेंटल पीस के लिए मैंने अपना कमेंट सेक्शन बंद किया है, क्योंकि लोग बहुत गंदा गंदा मुझे बोल रहे थे। मेरे कैरेक्टर पे गंदा गंदा बोल रहे थे। देखिए, एक लड़की के लिए उसका कैरेक्टर बहुत वैल्यू करता है। जस्ट because कि मेरा पति नहीं है, इस दुनिया में नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कैरेक्टरलेस हो गई हूँ। समझे आपको चीज़? ठीक है? तो बस इसीलिए मैं अपने लिए कुछ गलत बातें नहीं सुनना चाहती, जो लोग कमेंट करते हैं, इसीलिए मैंने कमेंट सेक्शन बंद कर दिया है, ताकि मैं अपने बच्चे पे ध्यान दूँ, क्योंकि देखो, मैं अगर खुश रहूँगी तभी मेरा बच्चा खुश रहेगा। उसके लिए मुझे बहुत कुछ करना है, उसके, उसको अपने हाथों से बना के खाना खिलाना है मेरे को विहान को। उसको आज पूरियाँ बना के खिलाई मैंने विहान को भी। तो वैसे ही अभी थोड़ी देर में अनार लेकर आई हूँ मैं बाज़ार से। यहाँ पे रखे होंगे देखो, कहाँ है? उधर रखे उधर उधर बेड पे। अनार लाई हूँ दो दो सौ बीस रुपये के। दो सौ रुपये किलो है अनार इस टाइम। इतने महँगे हो रखे हैं अनार। लेकर आई हूँ मैं मैं बच्चे को अनार खिलाऊँगी, उससे विहान का आयरन का लेवल बढ़ता है, बच्चे का ना खून बढ़ता है। अच्छा बच्चे को खाना चाहिए। सेब भी लाई थी मैं कहा बच्चे का मेरे को कोई प्रॉपर्टी नहीं बनानी। मैंने कहती थी ना मैं प्लॉट लेके घर बनाऊँगी, मैंने छोड़ दिया। मुझे ना प्रॉपर्टी चाहिए, ना घर चाहिए, ना बंगले चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। बस मेरे को मेरा बच्चा चाहिए, बस और कुछ नहीं चाहिए मुझे। मैं अपने पूरा ध्यान अब अपने बच्चे पे रखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ अपने बच्चे को एक अच्छी ज़िंदगी दूँ। यही लायक बन जाएगा ना, मेरा बच्चा कुछ बन जाएगा, बहुत कुछ हो जाएगा आगे, फ्यूचर बहुत कुछ है। तो इसीलिए मैं अपने बच्चे के लिए करूँगी, उसकी पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दूँगी, उसके खाने पे, उसकी एजुकेशन पे, उसके पहनने पे, कपड़ों पे, उस, उसको दुनिया की सारी खुशियाँ मैं अपने बच्चे के लिए ला के रखूँगी, क्योंकि वही है मेरा सब कुछ है, वो है मेरा अपना, क्योंकि वो मेरा है ना, मेरा बच्चा है। तो आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है यार, मेरे बच्चे के लिए गंदा मत लिखा कीजिए, कोई माँ नहीं सुन सकती अपने बच्चे के लिए इतना गलत गलत। जिस तरीके की कमेंट लिखते हो ना, प्लीज़ मत करिए ऐसे कमेंट, नहीं सहन होते हैं इस तरीके की चीज़ें आप लिख देते हो, मेरे को पता है। तो मेरा विज़न बोर्ड ना अभी यही है, मेरा विज़न बोर्ड इस टाइम सिर्फ वही है, मेरा, मैं और मेरा बच्चा, हम मेरे को अपने दोनों, हम दोनों की अच्छी हेल्थ चाहिए है, बस अच्छी हेल्थ चाहिए मेंटली भी फिजिकली भी अच्छे से। मैं चाहती हूँ कि हाँ मेरा बच्चा भी अच्छे से ज़िंदगी जिए, मैं भी अच्छे से ज़िंदगी जीऊँ, मैं भी हेल्दी रहूँ, स्वस्थ रहूँ, मेरा बच्चा भी। उसके लिए करना है बैठ के, उसको अच्छा अच्छा खाना बना बना के खिलाया करूँगी, अच्छी अच्छी चीज़ें करूँगी, उसके लिए ज़िंदगी जीनी है मुझे। मुझे पता है मेरी ज़िंदगी आसान नहीं है, मुश्किलों भरी है, बट कोई बात नहीं, जैसी भी है ना मैं चलूँगी। लाइफ में बहुत है दुनिया, समाज लोग बोलेंगे, देखो दुनिया बनाती है बातें, बट कोई बात नहीं, देखो मे, मेरा काम क्या है, मुझे अपने बच्चे के लिए हमेशा मजबूत रहना है। मेरे जब हस्बैंड की डेथ हुई ना, तब मुझे किसी ने कहा था अब तुझे मजबूत बनना है, मजबूत भी बनना है, स्ट्रोंग बनना है और हिम्मत से चलना है, क्योंकि यहाँ पे ना पूरी दुनिया, क्योंकि अकेले औरत के साथ मुश्किलें बहुत आती हैं ज़िंदगी में यार, बहुत ज़्यादा, ठीक है। बट आपको वहाँ उस स्ट्रगल से बाहर निकलना है, उन चीज़ों से निकलना है, ठीक है। कोई बात नहीं, कोई भी कुछ हो, कुछ भी बात हो, बस अपनी, बस अपने मतलब अपने बच्चे को गले लगा लिया करनी थी। अगर रोना भी है ना, मुझे एक चीज़ आई, देखो लोग यहाँ पे दुनिया में ना, लोगों को आपकी कोई कमजोरी पता हो ना तो लोग उस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। मेरी कमजोरी दिखती है दुनिया को, है ना, कि पति नहीं है, ठीक है, हस्बैंड नहीं है, अकेले है। अकेली औरत के ऊपर तो लोग एक मिनट में कुछ भी बोल देते हैं, है ना। तो कोई बात नहीं, देखो मैंने अपने बुरे टाइम में सब कुछ देखा है, तो बस इतना बोलूँगी कि मैं बस मेरे बच्चे के लिए, मेरे को उसकी ज़िंदगी बनानी है, मेरे बच्चे की, मेरे को उसकी लाइफ को बेहतर बनाऊंगी, बहुत अच्छा बनाऊंगी। अब देखो उसका स्कूल खुल जाएगा, उसका हॉलीडेज़ होमवर्क करवाने लग रही हूँ, ट्यूशन पे चल रहा है अभी उसका होमवर्क, तो बस स्कूल जाएगा मेरा बच्चा, उसका खाना पीना अच्छा करूँगी, टिफ़िन भेजा करूँगी, सारा कुछ अच्छा अच्छा करूँगी। और विज़न बोर्ड बनाऊँगी मैं अब अगले एक साल का, हमेशा बनाती हूँ ना मैं, पर उसमें पैसा नहीं, पैसा प्रॉपर्टी नहीं, हेल्थ लाऊंगी, मेरी भी और मेरे बच्चे की भी हेल्थ अच्छी अच्छी हेल्थ होनी चाहिए। ठीक है जी, एंड करती हूँ इस वीडियो का, अपना ध्यान रखिएगा। और कमेंट अभी कुछ दिन बंद ही रखूँगी मैं, करूँगी ऑन करूँगी, जल्दी करूँगी, पर तब करूँगी विहान के जन्मदिन पे करती हूँ अपना कमेंट सेक्शन ऑन, तब आप बर्थडे विशेज़ दोगे ना मेरे बच्चे को, तो उस दिन अच्छे से विशेज़ लूँगी आप सबकी। चलिए जी, एंड करती हूँ वीडियो का। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care.